आज सुनिए हिंदी के सुप्रतिष्ठित और सुपरिचित कथाकार गोविंद उपाध्याय की लिखी हुई कहानी उपेक्षा। गोविंद उपाध्याय जी के कई कहानी संग्रह और उपन्यास प्रकाशित हो चुके हैं। विभिन्न पत्र पत्रिकाओं और ई मैगजीन्स में उनकी कहानियाँ प्रकाशित होती रहती हैं। प्रस्तुत है कहानी मेरी जुबानी। मैं हूँ सीमा सिंह। देखो, आज अपनी बेटी की शादी में कैसे उछल उछल कर काम कर रही है। जब मेरी बिटिया थी तो सबके लिए बोझ थी, तब न किसी के पास पैसा था न समय। यही बड़कू अपनी बेटी के लिए कितना घूमे, दिल्ली, भोपाल, तब कैसे जांगर चल रहा था। और हमारी बेटियों के लिए सबका गोड़े टूट गया था। अरे वो तो हमारी लड़कियों का भाग सही था, ना ही तो उनके बोरने में कौनो कसर बाकी रहा क्या। बड़ी बहू भी कमर कसकर लड़ने को तैयार बैठी थी। कितना केहू सहे, का कमाते थे सुनैना के पापा, जितना उनकी शक्ति थी किए नहीं का। पांच पांच बेटियों का विवाह करने का दम था का अम्मा जी और बाबूजी के पास, काहे इतना पैदा की थी। अरे और कवनो घर होता तो गन्हा जाता, हगे कोई और पोंछे कोई। ऐसा होता है का इस ज़माना में? लेकिन इस घर में हुआ। छुटकपन में ही विवाह करते हम भी आ गए थे, कवन सुख भोगे, दूसरे का हगा कांचते रहे। एक ठो बेटी है हमार, उसको भी ठीक से ब्याह ध्यान न कर पा रहे हैं। अभी तो शुरू हुआ है, अभी से ये असगुन करने लगी तो आगे क्या होगा। बड़का बाबू तो ये सोचकर गांव जेवार का लड़का ढूंढे थे कि अपने गांव समाज का लड़का होगा तो आज के ऊंच नीच से बचे रहेंगे। पहले का ज़माना तो रहा नहीं, जरा जरा बात में दोनों परिवारों में ठन जाता है। तलाक तो ऐसे होने लगा है जैसे सत्यनारायण भगवान की कथा। लड़के वालों को क्या फ़र्क पड़ता है, एक छोड़ो हज़ार मिलेंगे। पर लड़की वालों के दिल से पूछो, पहले कुंवारी लड़की के लिए लड़का खोजते एड़ी घिस जाती, बाद में तलाकशुदा लड़की को लेकर सामाजिक उलाहना झेलते उम्र निकल जाएगी। ससुरा शादी ना होकर जुआ हो गया। मेहनत की कमाई का लाखों रुपया और साथ में बेटी का जीवन, सब कुछ दांव पर। यहाँ जेवार का मामला है, कम से कम सामाजिक भय ऐसी स्थितियों को रोकेगा। पर यहाँ अम्मा ने ऐसा गदर मचाया है कि बड़का बाबू ये सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि शादी का कार्यक्रम यहीं से किया जाए कि शहर से। हुआ भी यही। निर्धारित कार्यक्रम जैसे जैसे निकट आ रहा था, बड़की बहू अपने मर्द की लगाम कसने लगी थी। देख रहे हैं ना अपनी अम्मा का नाटक, अब सोच लीजिए शादी यहाँ से करेंगे कि शहर से। अरे लड़की की शादी है, बहुत बड़ा यज्ञ है, अपनी माता जी का ऐसे नाटक जारी रहा तो कर पाएंगे।
एक तो बड़की बहू पहले से ही नहीं चाहती थी कि यहाँ से शादी हो, क्या रह जाता उनके हाथ में। पिछले पच्चीस साल से तो पति के साथ लखनऊ में ही रह रही थी। यहाँ का सारा बागडोर छोटी बहू के हाथ में चला जाना था। उन्हें तो बस मोहरा बनकर रह जाना था। ऊपर से अम्मा की अपनी सोच दिमाग में एक अलग तरह का तनाव पैदा कर रहा था। बड़का बाबू की अपनी गणित थी। गांव से शहर शादी करने में सत्तर अस्सी हज़ार रुपये और बढ़ जाना था। फिर जंगल में मोर नाचा किसने देखा। सारे नाते रिश्तेदारों को पाँच सौ किलोमीटर बुलाना, आठ दस दिन उनकी खातिरदारी करना कम झमेला थोड़े ही था। पत्नी और सुनैना तो पहले से ही शहर में विवाह के पक्ष में थे। अब अम्मा ने ऐसा बवाल खड़ा कर दिया है कि वो ना चाहते हुए भी पत्नी और बेटी के पक्ष में खड़े हो गए। बाबूजी की मृत्यु के साथ अम्मा के बर्ताव में परिवर्तन आने लगा था। जब तक बाबूजी जीवित रहे उनकी उग्रता के सामने अम्मा दबी रहती। बाबूजी उम्र के पचहत्तरवें पड़ाव तक आते आते शिथिल पड़ गए थे और अब अम्मा पर पूरी तरह आश्रित हो चुके थे। उन्हें ना आँख से दिखाई देता था और ना ही वो ठीक से सुन पाते थे। अम्मा तब अपनी कुंठा को शब्द देने लगी थी, इस आदमी ने मेरा जीवन नरक कर दिया। पता नहीं पिछले जन्म का कौन सा पाप था जो ऐसे पगलंठ को मेरी तकदीर में लिख दिया। ना तो खुद चैन से रहा और ना कभी हमें चैन से रहने दिया। बाबूजी ने अम्मा को वो सब खुशियाँ दी जिसकी अम्मा ने कभी कल्पना भी नहीं की थी। बस जुबान के थोड़ा तीखे थे और किसी के सामने धो डालते थे उन्हें। प्राइमरी स्कूल के अध्यापक थे। सारा जीवन गांव में ही कट गया। परिवार जरूर थोड़ा बड़ा हो गया था। जब बच्चे बड़े हुए तो अभाव भले न रहा हो, पर हाथ को बांध कर खर्च करना पड़ता था। बाबूजी के न रहने पर अम्मा को पेंशन मिलने लगी थी। उस पैसे की धमक ने अम्मा को स्वावलंबी बना दिया था। छोटे बाबू चाहते थे कि अम्मा वो पेंशन उनके बच्चों पर खर्च करें। खेती बाड़ी से उतनी आमदनी नहीं हो पा रही थी। अम्मा उन पैसों का अधिकांश हिस्सा अपनी बेटियों पर खर्च करती थीं। उस पैसे की ऊर्जा आए दिन बेटियों को उनके मायके खींच लाती थी। शुरू में छोटी बहू ने दबी जुबान से इसका विरोध किया, फिर वो विरोध मुहाचाही में बदल गया। अम्मा ज़्यादा गुस्साती तो अन्न जल त्याग देती, बड़के को फ़ोन लगाती, बड़का छुटके को समझाता, सब कोई हाथ पैर जोड़कर खाने के लिए राजी करता। छोटे बाबू समझदार हैं, वो ये समझते हैं कि बड़े भाई के साथ मिलजुल कर रहने में ही भलाई है। भले बड़े भाई कुछ मदद करते हों या नहीं, पर गांव जेवार तो यही समझते हैं कि इस घर में बाहर से भी आमदनी आ रही है।
पर अम्मा की नाराज़गी बिन बरसात के मौसम की तरह ही हो गई थी, ना जाने कब रूठ जाएं। धीरे धीरे छोटी बहू के परिवार ने मनाना बंद कर दिया। अम्मा कई कई दिन बिना खाए पिए रह जाती। छोटे बाबू का परिवार अपने में मगन रहता, पर अम्मा का गुस्सा पिघलता तो खुद ही साग सब्जी खेत से लाती और काट छाँट कर रसोई घर के दरवाजे पर रख देती। छोटी बहू भी बिना किसी हिला हुज्जत के पका देती। अम्मा का खाना शुरू हो जाता। छोटकी बहू का दावा था, अम्मा उपवास नहीं रह सकती। जब उनका मन इस घर के खाने से उबने लगता तो ये नौटंकी नाध देती हैं। फिर चुपचाप अपने कमरे में तर माल उड़ाती। गांव के तमाम लोग हैं जिनसे अम्मा सिरौना से गुलाब जामुन, समोसा और बर्फ़ी आदि मंगाती थीं। काजू बादाम की पोटली तो उनके कमरे में हमेशा रहती है। जब तक नहीं जानते थे तब तक परेशान रहे, जब समझ में आ गया तब छोड़ दिया। अम्मा की हुकूमत जैसे जैसे कमज़ोर पड़ती जा रही थी, उनका आक्रोश बढ़ता जा रहा था। वो सबसे ज़्यादा अपनी दोनों बहुओं से खफा थीं। एक शीत युद्ध हमेशा होता। अम्मा बहुओं को नीचा दिखाने का कोई मौका भी खोना नहीं चाहती थी। उसमें भी बड़ी बहू तो अपने पति के साथ लखनऊ में रहती। अम्मा को छोटी बहू को ही झेलना पड़ता। साल के पाँच महीने सास बहू आपस में झगड़ कर ही बिताती। भाई पट्टीदारों को मुफ्त का तमाशा देखने को मिलता। छोटी बहू बराबर का टक्कर देती। दोनों एक दूसरे की सात पीढ़ियों तक को नंगा करते। लड़कों ने अम्मा को बहुत समझाने की कोशिश की, अम्मा और गर्म हो जाती। जाकर अपनी नई माओं को समझाओ, हम ही को कहा समझाते हो नास पीटों। बहुएं उन्हें हाशिए पर लाकर खड़ा कर चुकी थीं। उन्हें अब अम्मा के व्यंग बाणों की जरा भी चिंता नहीं थी। एक समय ऐसा भी था कि अम्मा के माथे पर बल पड़ा नहीं कि बहुओं का तिरपन कांप जाता। शांत होते हवाते बहुओं की कई पीढ़ियों को अम्मा गरिया चुकी होती। अब अम्मा कई कई दिन तक कुढ़ी रहती और पूरा घर उनके कुढ़न से बेफिक्र अपने में मस्त रहता। अम्मा को लगता कि बहुओं का यह व्यवहार उनके बेटों के शह के बिना नहीं हो सकता। वो वही कपूत हैं जिनके लिए अम्मा ने तिनका तिनका जोड़कर एक घोंसला बनाया था। अम्मा के आक्रोश ने कई बार शब्द भी लिया, हमारे ये लायक लड़कों के देन है जो बहुएं कपार पर चढ़ गई हैं, सब अपनी मनमर्जी की हो गई हैं। चढ़ाओ पूतों, जितना हो सके कपार पर चढ़ाओ। एक दिन तुम खून के आंसू न रोए तो कहना कि अभागिन बुढ़िया क्या कह रही थी। पर अम्मा की बात हवा हवाई हो जाती। वो अब इस घर की खुंदकी बुढ़िया बनकर रह गई थी। अम्मा को लगता कि उन्होंने इस घर को बनाने में ही अपनी ज़िंदगी स्वाहा कर दी। उन्हीं की देन है कि आज पूरा परिवार चैन से रह रहा है और वो खुद उनकी उपेक्षा का शिकार हैं।
अम्मा जब इस घर में आई थी तो मात्र पंद्रह की थी और बाबूजी पैंतीस साल के हो चुके थे। वो बाबूजी की दूसरी पत्नी थी। पहली पत्नी के साथ आठ साल का वैवाहिक जीवन बिताने और फिर पहली पत्नी की मौत, उसके बाद सात साल के बेटे की मृत्यु। गृहस्थ जीवन से उनका मोह भंग हो चुका था। आठ नौ वर्ष बाद फिर पारिवारिक और सामाजिक दबावों के चलते उन्होंने दोबारा शादी की थी, वो भी बीस साल छोटी लड़की से। अम्मा के परिवार में गरीबी थी, तभी उन्हें अपने से दूने से भी ज़्यादा उम्र के आदमी के साथ फेरे लेने पड़े। घर वालों को लगा कि नौकरी वाले आदमी के साथ शादी कर देने से दो वक्त तो रोटी मिलेगी। अम्मा के पिता की मृत्यु हो चुकी थी। दो बहनों और एक भाई का बोझ विधवा माँ के कंधे पर था। एक मंद बुद्धि अधेड़ चाचा भी था। अम्मा की बड़ी बहन की शादी कुछ साल पहले अदला बदली में हुई थी, यानी चाची बनकर आई औरत के भाई से उनकी शादी करा दी गई थी। इस प्रकार से दोनों का घर बस गया था। यदि अम्मा के अतीत के बारे में बहुओं को कुछ पता भी था तो वो अम्मा का ही बताया हुआ था, लेकिन जब झगड़ा होता तो यही बहुएं अम्मा की बताई बातों को ही हथियार बनाकर अम्मा को घायल करती। एक तनाव से बड़े बाबू कुछ देर के लिए मुक्त हो गए थे। वरक्षा उम्मीद से ज़्यादा अच्छा गया था। छोटे की अपनी प्रतिष्ठा दांव पर थी। भाई साहब तो ठहरे परदेसी, हमको तो इसी समाज में रहना है। वैसे भी उन्हें मालूम क्या है, कभी कोई शादी विवाह किया हो तो जाने। बहनों की शादियां तो हमने की हैं, आप देख आ रहे हैं, ये थोड़े ही कोई देखता है। आपने कैसा भौकाल बनाया है, लोगों का ध्यान उस पर ज़्यादा रहता है। पहली चोट जोरदार होना चाहिए, लेकिन भाई थोड़ा संभाल कर। लड़के वालों का क्या, वो तो पहले ही चुम्मा में गाल काटने के चक्कर में रहते हैं। अब आपकी समझदारी इसमें है कि उनको चुम्मा का भी मज़ा आए और आपका गाल भी बचा रहे। अब बड़का बाबू को क्या मालूम भौकाल क्या होता है, वो तो जीवन भर रोटी और पैसे के गणित में ही उलझे रहे। वो तो छोटका समझाया, अरे भाई साहब, यहाँ जिसे भौकाल कहते हैं वही शहर में जाकर झाम हो जाता है। बड़का बाबू अपनी चालाकी कर गए थे। कार्यक्रम के दौरान ही धीरे से अपने होने वाले समधी से पूछा था, भाई साहब यदि शादी लखनऊ से करें तो कैसा रहेगा? वहाँ हर चीज़ की सुविधा है, सारा कंट्रोल मेरे हाथ में होगा। आपो को लगेगा कि भाई कोई स्वागत हुआ है, लड़की सारी ज़िंदगी वहीं रही है, उसकी सहेली समाज भी वहीं पर है। और समधी ने बीच में बात काट दिया, का महाराज आपो बेकार चिंता कर रहे हैं, जहां आपका मन करे वहां से करिए विवाह, हम तो लखनऊ ले आएंगे बारात। ये बात जब बड़का बाबू ने पत्नी को बताई तो उसकी बाछें खिल गईं। पहला बार आपने कोई सोझ काम किया है, अब जकरा जकरा रिश्तेदारी निभाना होगा लखनऊ आईवे करेगा, आपको तो अपने असली हितनाथ का पता चल जाएगा।
शादी का पक्का हो जाना एक अजीब सुकून दे रहा था। अम्मा दरवाजे पर बैठी लालटेन का शीशा साफ कर रही थीं। कोई विवाह गीत वो धीरे धीरे गुनगुना रही थीं। मौसम ठंडा था। नवंबर का दूसरा सप्ताह था। मौसम में हल्की नमी थी। अम्मा का गुस्सा कुछ समय के लिए शांत हो गया था या फिर उन्हें अपनी बात पर पछतावा था। बड़कू, तुम जरा भी चिंता ना करना, लड़की की शादी एक बार ठन गई तो फिर अपने आप पार लग जाती है। हम तो पहले से सुनैना के लिए अंगूठी और झुमकी बनवा दिए हैं, एक ठो अंगूठी लड़के के लिए भी बनवा दूंगी। घर में कोई राशन की कमी तो है नहीं, देखना कितने मज़े से शादी हो जाएगी। आखिर पांच पांच बेटियों की डोली इसी द्वार से तो उठी है। बड़का बाबू अम्मा की तरफ देख रहे थे। अम्मा का सफ़ेद रंग अब मध्यम पड़ने लगा है। उनके चेहरे पर झुर्रियों ने धीरे धीरे अपना जाल फैलाना शुरू कर दिया है। एक स्थायी कठोरता उनके चेहरे से हमेशा चिपकी रहती है। वो लालटेन को जलाकर उसके आगे हाथ जोड़कर कुछ बुदबुदाई, फिर सामने लोहे के छड़ के हुक में फंसा दिया। ये अम्मा की रोज़ की दिनचर्या थी। अम्मा ने छोटे के बेटे को आवाज़ दिया, किस्तू, खाना बनना शुरू हुआ कि नहीं? अरे आज शुभ कार्य हुआ है, कढ़ाई चढ़ाकर कुछ छान लें। छोटकी तो सब जानती है, बड़की ही अब तो सहरातू हो गई है। अम्मा एक बार फिर गुनगुनाने लगी। बड़का बाबू का मन बेचैन होने लगा था। धीरे धीरे बरामदा आबाद होने लगा। आज बात का विषय बस एक ही था, सुनैना की शादी। भैया समय तो बहुत बढ़िया चुने हैं, फागुन का महीना, न ज़्यादा गर्मी न ज़्यादा ठंडी, बस एक ही गड़बड़ी हो सकती है, बच्चा लोगन का परीक्षा होता है उस समय। बगल के घर के कन्हई चाचा ने जनेऊ से पीठ खुजलाते हुए कहा, तुहू कन्हई उल्टे बोलोगे, कबन दिल्ली जाना है, यहीं की न बात है, दिन में परीक्षा दो और रात में शादी विवाह देखो। अम्मा ने कन्हई को झिड़का। छोटका बाबू ज़्यादा उत्साहित था। अरे चचा देखना, अब की सब व्यवस्था बड़ा टंच होगा। गोयड़ा वाला खेत तब तक कट चुका होगा, हम उसी को सपाट करके बड़ा सा शामियाना लगाएंगे। बगल में बोरिंग तो है ही, इस बार अछैबर को बुक कराएंगे। क्या मछली बनाता है, बाराती अंगुली ही चाटते रह जाएंगे। द्वार से लेकर गोयड़ा तक झालर से ऐसा सजवाऊंगा कि गांव वाले भी बूझें कि, कि कोई शादी हुई है। साला चार ठो जनरेटर रखूंगा, पारा पारी दू ठो चालू रहेगा। अम्मा भी सहमति से सिर हिलाई। हाँ छोटे, पिछली बार गेंदवा के ब्याह में तो जनरेटरवे दगा दे गया था। कितना सब कुछ हुआ था, पर बारात को गैस बत्ती के सहारे पूरा रात काटनी पड़ी। वो तो कहो सिधवा थे, कोई हुज्जत नहीं किया।
बड़का बाबू को ये समझ में नहीं आ रहा था कि अम्मा शिकायत कर रही हैं या सिर्फ अपने अनुभव के जरिए आगे इस तरह गलती न होने के लिए चेता रही हैं। बड़का बाबू की दुविधा बढ़ती जा रही थी। विवाह के लिए कितने उत्साहित हैं ये लोग, कैसे बताएं कि शादी वो लखनऊ से कर रहे हैं। उनका मन आगे पीछे होने लगा। वो उठे और घर के अंदर चले गए। पत्नी उन्हें दरवाजे के पास ही मिल गई। वो भी बरामदे में बैठे लोगों की बातें सुन रही थी। का मालकिन, देख रही हो ना कितना उत्साह है इन लोगों में। अम्मा सब कुछ भूल कर पोती की शादी की तैयारी में जुट गई हैं। छोटे ने कैसा कैसा प्लान बना रखा है, मुझे तो उलझन हो रही है, कैसे बताऊं कि हम यहाँ से शादी नहीं कर रहे हैं। बड़का बाबू ने फुसफुसाते हुए अपनी सारी उलझन पत्नी को बता दिया। बरामदे की जल रही लालटेन की रोशनी का एक टुकड़ा कमरे में भी आ रहा था। इसके बावजूद दोनों परछाई बनकर रह गए थे। बड़का बाबू पत्नी के चेहरे पर उगाए भावों को नहीं पढ़ सकते थे, पर आवाज़ में उत्पन्न झुंझलाहट से इतना तो समझ ही गए कि पत्नी को उनकी बात पसंद नहीं आई। आपो ना बेपेंदी के लोटा हैं, एक बार जब सोच लिए हैं कि वहाँ से करना है तो करना है, अब इतना सोचने की क्या ज़रूरत है। का चार ठो जनरेटर छुटका बाबू अपना पैसा से लगवाएंगे? का बड़का समियाना का खर्चा ऊ उठावेंगे? का मछली भात का इंतजाम अपनी जेब से करेंगे? उस सब का खर्चा आप ही को उठाना है। आपको लूट लेंगे लोग, कुछ भी तो आपके हाथ में नहीं रहेगा। और व्यवहार किसका बनेगा? छोटका बाबू का। जी कड़ा करिए और जाकर बोलिए कि आप यहाँ से विवाह नहीं कर रहे हैं। बड़का बाबू आगे वहाँ रुकने का साहस नहीं कर पाए, वापस बरामदे में आ गए। अभी भी सुनैना के विवाह पर ही बात चल रही थी। बड़का बाबू गला खखार कर सकुचाते हुए बोले, ऐसा है छोटे, शादी तो लखनऊ से होगी, सुनैना यही चाहती है। बड़का बाबू उसके बाद चाह कर भी आगे कुछ बोल नहीं पाए। वातावरण कुछ पल के लिए बोझिल हो गया। छुटका बाबू ने ज़बरदस्ती हंसते हुए वातावरण को हल्का करने का प्रयास किया। तो क्या हुआ भाई साहब, वहाँ भी तो तैयारी हम ही को करना है, आइडिया इहो बढ़िया है। अम्मा कुछ नहीं बोली, बड़के की तरफ देखती रही। उन्हें अच्छी तरह मालूम था कि जो हो रहा है वो बड़की बहू की इच्छा है। अम्मा की आंखों में अचानक ढेर सारे कांटे उभर आए। इन कांटों में घृणा, क्रोध, बेबसी, उपेक्षा बहुत कुछ था। इसके पहले कि आंखों में पानी भरता, वो तेज़ी से बाहर निकल गई। अभी आप सुन रही थी गोविंद उपाध्याय जी की लिखी हुई एक पारिवारिक कहानी उपेक्षा। सहज सरल तरीके से लिखी हुई कहानी बहुत ही स्वाभाविक थी। आशा है आपको भी पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो।